Hello everyone, आज हम class 5th की english की बुक के यूनिट नंबर 6 से एक chapter पढ़ने जा रहे हैं, the talkative barber यानी बातूनी नाई। बार्बर कौन होते हैं? बार्बर वो लोग होते हैं जो बाल काटते हैं, शेव करते हैं। बार्बर को हम हिंदी में नाई कहते हैं। और talkative कौन होते हैं? बातूनी लोग जो बहुत ज़्यादा बात करते हैं। ठीक है, तो बातूनी नाई की कहानी हम सुनने जा रहे हैं। यहाँ पर जो स्टार्टिंग में लिखा है पहले हम उसे पढ़ते हैं, फिर हम कहानी को स्टार्ट करेंगे। Long long ago a sultan whose name was Shahryar ruled over a large kingdom. His queen was a good storyteller. Each night she would tell a story to the king. She narrated ancient Persian and Arabic folk stories. This is one of the stories from the Arabian Nights. तो बहुत बहुत पहले के समय की बात है, एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था शाहरियर और वो एक बहुत ही बड़े किंगडम पे राज करते थे। एक दिन उनकी जो रानी थी उन्हें कहानी सुनाती हैं, क्योंकि जो रानी थी वो बहुत अच्छी कहानी सुनाने वाली थी। तो एक दिन रानी राजा को कहानी सुनाती हैं और वो बहुत या तो पहले की कहानी सुनाया करती थी या बहुत ही प्राचीन कहानियाँ सुनाती थीं। ठीक है, तो ये कहानी जो हम सुनने जा रहे हैं वो उन्होंने ही राजा जी को सुनाई थी। और ये कहानी किस में से है? अरेबियन नाइट्स में से है। ठीक है, तो चलिए हम रीड करते हैं story को, about a man who can not stop talking. एक ऐसी कहानी जो कि एक नाई के बारे में है जो कि कभी भी बात करना नहीं छोड़ सकता। So let's get started. In the city of Kashgar lived a barber who was a great talker. Kashgar नाम की एक शहर हुआ करता था जिसमें एक नाई रहता था जो कि बहुत ज़्यादा बातूनी था। Once the sultan called the barber to shave his head. एक बार सुल्तान नाम के आदमी ने बार्बर को, नाई को बुलाया अपने घर। किस चीज़ के लिए? अपने बाल को मुंडवाने के लिए, अपने जो सिर के बाल होते हैं उनको मुंडवाने के लिए। The barber start talking non stop instead of shaving him. तो नाई आया और बातें करने लगा, <laughs> बातें करने लगा बजाय उसके बालों को काटने के। The Sultan got angry. अब सुल्तान को गुस्सा आ गया। When are you going to stop talking and begin to do your work? तो सुल्तान पूछता है नाई से, कब तुम बात करना छोड़ोगे और अपना काम करोगे भी कभी? तो the barber replied, नाई कहता है, you do not me an injury by calling me a chatterer. तो बार्बर बोलता है, आपने तो मुझे बातूनी बुलाकर मेरा दिल ही दुखा दिया। For everyone says I am very quiet. लेकिन और लोग तो कहते हैं कि मैं बहुत शांत हूँ और आपको मैं बातूनी लगता हूँ। I have 6 brothers whom you might call chatterers. मेरे 6 भाई हैं, आप उनको कहिए बातें करने वाला, मैं तो बहुत शांत आदमी हूँ। ऐसा नाई सुल्तान से कहता है और अपने 6 भाइयों का नाम बताता है। Their names are, उनके नाम हैं, पहले भाई का नाम है बकबॉन, बुकबॉन, दूसरे का बकाबारिया, तीसरे का बकबाक और चौथे का अलकौस, पांचवे का अलनाची। बहुत अजीब से नाम है। और ये एक और है शाह छमाक, कुछ इस तरीके का नाम है, शाह कबाक। ठीक है, one is humpbacked, one is touchless, one is half blind, one is quite blind, one is deaf and the other has a defect in his speech.
तो अब जो नाई होता है वो सबके नाम लेता है और धीरे धीरे करके बताता है कि उनमें क्या क्या कमियां हैं, क्योंकि सब में ही कमियां होती हैं। पहले वाला भाई की जो पीठ होती है वो उठी सी होती है, दूसरे वाले भाई के दांत नहीं होते, तीसरे वाले भाई अंधा होता है, थोड़ा सा अंधा हो जाता है, और चौथा वाला भाई पूरा ही अंधा होता है, पांचवा वाला भाई सुन नहीं सकता, तो छठवां वाला भाई बोलने में तकलीफ़ करता है। इस तरीके से इतने सारे भाई हैं जिनमें कुछ ना कुछ कमियां हैं। And they are all great talkers. और नाई बताता है ये इन सब में इतनी सारी कमियां हैं, लेकिन फिर भी ये बहुत बातूनी है। But I am the youngest of my family, और मैं अपने पूरी परिवार में सबसे छोटा हूँ। And I am very quiet sparing with words. मैं बहुत ही शांत आदमी हूँ और आप मुझे बातूनी कहते हैं, ऐसा नाई सुल्तान को बोलता है। देखो ये छह भाई हैं उसके, सबके वो नाम बताता है धीरे धीरे करके। Give him 3 pieces of gold, the Sultan cried, losing all patience and sent him away. तो जो सुल्तान होता है वो बहुत थक चुका होता है, क्योंकि बाल तो वो नहीं काटता ही नहीं है, बातें करने में नंबर 1 होता है। तो सुल्तान कहता है इसे 3 गोल्ड के सिक्के दे दो और इसे यहाँ से भेज दो, मैं अपना अब आत्मा जो मेरा अंदर का पेशेंस है ना वो खो बैठा हूँ, मुझे गुस्सा आ जाएगी, ऐसे वो सुल्तान बोलता है और कहता है इसे यहाँ से भेजो। I will not be shaved today, मैं आज अपना बाल नहीं मुंडवाऊंगा, लेकिन इसकी बात सुनने के लिए मेरे पास समय नहीं है, इसे यहाँ से भेज दो, ऐसा जो है सुल्तान कहता है। My master, cried the barber, it was not I who come to seek you, it was you who ordered me to come, so I will not quit your house till I have shaved you. तो अब जो नाई होता है वो कहता है अरे आप तो बुरा मान गए, और आप ही तो थे जिन्होंने मुझे बुलाया था, मैं थोड़ी ना आया हूँ आपके घर। और फिर नाई कहता है मैं जब तक आपके बाल नहीं काटूंगा तब तक आपके घर को नहीं छोड़ूंगा। He then began narrating another story which lasted half an hour. तो फिर से नाई बात करने लगा, फिर से आधा घंटा बीत गया और वो कहानी ही सुनाते गया, मतलब बातें ही करने लगा आसपास की। Stop making your fine speeches and let me go quickly. तो अब जो सुल्तान होता है उसे फिर गुस्सा आ जाता है, वो कहता है अपनी फालतू की बकवास बंद करो और मुझे जाने दो। I have an affair of the greatest importance, I have to go out at noon, said the Sultan. सुल्तान कहता है मुझे कई सारे काम होते हैं, मेरे बहुत से काम हैं और मुझे दोपहर में कहीं बाहर जाना भी है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम के लिए, तो जल्दी से मेरे बाल काटो, ऐसा वो नाई से कहता है, क्योंकि नाई तो बस बात ही करते रहता है। When he saw that the Sultan was really angry with him, the barber said, Oh master, do not be angry, I will begin to shave you. Saying this, he washed the Sultan's head and began to shave. तो ऐसा सुनकर कि सुल्तान काफ़ी ज़्यादा गुस्सा है, जो नाई होता है वो कहता है अरे अरे आप गुस्सा मत होइए, मैं अभी आपके बाल काटता हूँ। और ऐसा कहकर वो सुल्तान के बालों को धो देता है, पूरे बाल गीले कर लेता है और फिर काटना शुरू करता है। But he had not touched him even 4 times with the razor when he stopped and said, My master, you are acting hastily in this matter. तो वो फिर नाई अपना रेजर उठाता है और एक दो बार ऐसे ऐसे कर लेता है, मतलब चार बार भी नहीं करता कि फिर बातें शुरू उसकी। वो कहता है अरे सुल्तान भाई, आप तो ऐसा सोच रहे हैं कि मैं कुछ मतलब इस मामले में, बाल काटने वाले मामले में आप बड़ा अजीब सा व्यवहार कर रहे हैं। Go on shaving me, speak no more, ordered the Sultan. सुल्तान को फिर लगता है कि ये अपनी बातें शुरू कर देगा, तो सुल्तान दोबारा से कह देता है चुप रहो चुप रहो, जल्दी से मेरे बाल काटो, मुझे बातें बिल्कुल नहीं पसंद। Be patient, said the barber. Perhaps you have not considered well what you were going to do. I wish you would tell me that what is the matter of great importance is all about, and then I will give you my opinion on it. Okay? तो अब जो बार्बर होता है, जो नाई होता है, वो फिर कहता है अरे सुल्तान भाई शांत हो जाइए, पहले आप मुझे ये बताइए आप बाल क्यों काट रहे हैं। अगर आप मुझे बताएंगे ना तो मैं भी अपनी सलाह दूंगा आपको कि आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। ओपिनियन का मतलब होता है सलाह, ठीक है। Finish shaving at once, the Sultan exclaimed. But instead of doing this, the barber left the Sultan half shaved to go and see what time it is. तो फिर से सुल्तान को गुस्सा आता है, वो कहता है जल्दी से शेविंग करो, बहुत गुस्सा हो जाता है सुल्तान। लेकिन ऐसा सुनकर भी जो नाई होता है वो थोड़ा बहुत काट देता है, लेकिन फिर आधा ही उसने काटा होता है, सिर्फ आधा काटा होता है और आधे बाल उसके बचे होते हैं सुल्तान के। लेकिन बार्बर भाग जाता है ये देखने कि कितना समय हो रहा है। My patience is exhausted, the Sultan cried. सुल्तान कहता है अब समय ही देखते रहोगे, मेरा जो अंदर का पेशेंस है मैं और सह नहीं सकता तुम्हें, फटाफट से मेरे बाल काटो। Be calm, my master, and you shall be saved in a moment, said the barber, and saying this, he continued shaving the Sultan. तो फिर जो नाई होता है वो कहता है अरे अरे शांत हो जाइए, मैं भी आपके बाल काटता हूँ, फटाफट से कट जाएंगे। और ऐसा कहकर जो नाई है वो फिर से बाल काटना शुरू कर देता है। But while he was doing this he could not help talking. तो लेकिन फिर भी उसकी बातें जो है बंद नहीं होती, काटते काटते भी बातें करता है। If you could inform me what this important affair is, I would give more advice which you might find useful, he said. फिर नाई कहता है अगर आप मुझे बताएंगे कि आप क्यों काटना चाह रहे हैं बाल तो मैं आपको कुछ सलाह दे दूंगा, आप फटाफट से मुझे बता दीजिए ना। ऐसा वो काटते काटते भी बोलती ही रहता है। The Sultan was completely fed up and now decided to satisfy the barber. He told him that he was giving a feast to some friends at noon, which was why he was in a hurry to leave. सुल्तान कहता है, सोचता है कि अगर मैं इसको नहीं बताऊंगा ना तो ये मेरे बाल नहीं काटेगा और अपनी बकबक फिर शुरू कर देगा। तो सुल्तान सोचता है मैं इसको बता ही देता हूँ मैं बाल क्यों कटवा रहा हूँ। वो कहता है आज मेरे दोस्तों के यहाँ दावत है, कुछ दोस्तों के यहाँ मुझे जाना है दोपहर को, इसलिए मैं यहाँ पर जल्दी जल्दी बाल कटवा रहा हूँ और मुझे बहुत जल्दी जाना है यहाँ से। When the barber heard the Sultan mention his feast, as he exclaimed, "That reminds me, yesterday I invited 4 or 5 friends to come to my house today."
When the barber heard the Sultan mention, heard का क्या मतलब होता है? हियर्ड का मतलब होता है सुनना, ठीक है। तो जैसे ही जो नाई होता है वो ये बात सुनता है सुल्तान की कि दावत होने वाली है कुछ दोस्तों की, तो वो बोलता है कि अरे हाँ, जो नाई होता है वो सुल्तान से कहता है कि अरे हाँ मुझे याद आ गया आपकी बात से कि परसों तरसों ना मैंने अपने 4-5 दोस्तों को अपने घर बुलाया था दावत के लिए, लेकिन but I had quite forgotten it and have not made any preparations. But का मतलब होता है लेकिन, ठीक है। नाई कहता है लेकिन मैं उस दावत को भूल ही गया था, मैंने अपने दोस्तों को घर भी बुला लिया और मैं बाद में भूल भी गया कि मैंने दावत की है और मैंने कोई भी तैयारी नहीं करी फॉर देम, उन लोगों के लिए। The Sultan who was at the mercy of the barber was ready to do anything to be rid of him. अब सुल्तान सुनते सुनते पक चुका होता है। <laughs> वो कहता है, वो सोचता है अपने मन में कि मैं कुछ भी कर लूँगा, बस मुझे इससे छुटकारा मिल जाए इस बार्बर की बातों से। Be quick and finish your work, the Sultan replied, and you shall have all the food that has been prepared for me today. और अब सुल्तान बोलता है फटाफट से मेरे बाल काटो और फटाफट से अपना ये जो काम है वो पूरा करो, और अगर तुम अपना काम पूरा कर लोगे तो मेरी जितनी भी मैं दावत में खाऊंगा ना खाना सारा तुम्हें दे दूंगा। Please show me the food so that I may जज if it is enough for my 5 friends. तो अब जो नाई होता है वो कहता है अच्छा सारा खाना आप मुझे दे देंगे, लेकिन खाना देने से पहले मुझे दिखा दीजिए अभी, जिससे मैं देख लूँ कि वो मेरे पांचों दोस्तों के लिए है भी कि नहीं है या कम पड़ जाएगा। I have enough food for you, the Sultan exclaimed. Exclaimed का मतलब होता है चिल्लाना। सुल्तान चिल्लाता है मेरे पास तुम्हारे लिए फूड है, खाना है जो कि तुम्हारे पांच दोस्तों के लिए सही पड़ेगा, कम नहीं पड़ेगा। But he ordered that all the food prepared for his feast will be brought in. लेकिन फिर भी नाई नहीं मानता, तो अब सुल्तान को मानना ही पड़ता है। तो वो कहता है कि जाओ खाना लेकर आओ जो कि मुझे दावत में मिलेगा और इस नाई को दिखा दो क्या क्या मिलेगा। The barber looked over the food and said, this is very good, but I shall want some more food for the dessert also. अब बच्चों पहले हम देखते हैं डिज़र्ट का क्या मतलब होता है। डिज़र्ट का मतलब होता है जैसे आप खाना खाते हैं उसके आखिर में थोड़ा सा जैसे फ्रूट्स ले लिया, आखिर में फल ले लिए, सलाद ले लिया, ठीक है। खाना खाने के बाद आखिर में जो आप खाते हैं थोड़ा बहुत, उसको हम डिज़र्ट कह देते हैं, ठीक है। तो अब जो बार्बर होता है वो खाने की तरफ देखता है, लेकिन कहता है ये अच्छा खाना है, लेकिन मुझे डिज़र्ट के लिए, आखिर के खाने के लिए कुछ फल भी चाहिए। तो Sultan in desperation, since his head was half shaved, ordered that the fruits should also be brought in. तो जैसा आप पिक्चर में देख पा रहे हैं, तो सुल्तान उसके सिर्फ आधे बाल कटे थे। तो सुल्तान को इतना गुस्सा आ रहा था, उसने सोचा कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है, अगर मुझे अपने पूरे बाल कटवाने हैं तो मैं इसके लिए फल भी मंगवा लेता हूँ। और सुल्तान ने उसको फल भी दे दिए नाई को।
अब ये नाई देखते हैं आगे क्या करता है। <laughs> The barber left off shaving the Sultan to examine each dish separately. This took up half an hour. फिर जो बार्बर है वो सुल्तान के बाल काटना छोड़कर ये देखने लग जाता है कि क्या क्या है फलों में, क्या क्या है, दावत जो ये खाएगा अपने दोस्तों के लिए ले जाएगा उसमें क्या क्या है, और सारी चीज़ गौर गौर से देखने लग जाता है। एग्जामिन का मतलब होता है बहुत गौर से देखना। This took up half an hour, और इतना सब देखने में जो बार्बर होता है उसको आधा घंटा लग जाता है। The Sultan stamped his feet impatiently but the barber did not hurry. और जो सुल्तान होता है उसको इतना गुस्सा आता है वो अपना पैर ज़मीन पर धप से मारता है, लेकिन नाई को तो इससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। At length, however, he again took up the razor, but after a few minutes of work stopped suddenly and cried, I never knew that were so generous. तो जो नाई होता है वो देखने के बाद, एट लेंथ का मतलब होता है काफ़ी समय देखने के बाद, ठीक है, तो नाई काफ़ी समय तक देखते रहता है खाने को। उसके बाद जैसे तैसे वो दोबारा से रेजर उठाता है बाल काटने के लिए और कुछ मिनट ही काटता है, फिर रुक जाता है और फिर बोलता है, मुझे पता नहीं था सुल्तान जी आप इतने दानी हैं कि आप अपना खाना मुझे दे देंगे। और ये कहानी इसी तरीके से ख़त्म हो जाती है। फ़नी सी story थी। और इसके अब हम नए शब्द देख लेते हैं जो कि हमने न्यू वर्ड सीखे हैं। पहला है चैटरर। चैटरर का क्या मतलब होता है? Someone who talks a lot, यानी ऐसा, जैसे चैटरर आप किसको बोलेंगे? ऐसा आदमी जो बहुत ही बात करता हो। डिफेक्ट, डिफेक्ट का मतलब होता है अ फॉल्ट, कोई गलती हो जाना या कुछ कमी होना। ओपिनियन, ओपिनियन का मतलब होता है what a person feels about a person, thing और सब्जेक्ट। ओपिनियन का मतलब होता है सलाह, कि कोई आदमी किसी चीज़ के बारे में क्या सोचता है, उसकी सलाह क्या है। एग्जॉस्टेड, एग्जॉस्टेड का मतलब होता है टायर्ड एंड फेड अप, यानी थक जाना। एग्जॉस्टेड यानी थक जाना। Dessert, a sweet dish served after the main meal, यानी जो हम खाना खाते हैं उसके बाद थोड़ा सा हमें मीठा जो खाते हैं ना उसको हम कहते हैं डिज़र्ट। एग्जामाइन, एग्जामिन का मतलब होता है to look at something very carefully, किसी चीज़ को बड़े ध्यान से गौर करके देखना। एट लेंथ, एट लेंथ का मतलब होता है एट अ स्ट्रेच, काफ़ी समय तक, ठीक है। तो ये था हमारा chapter the talkative barber बातूनी नाई। सो I hope आपको समझ आया होगा बच्चों। तो आप वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you.